Hello viewers, welcome to Kusum'skitchen. मैं हूं वंदना और आज मैं पत्ता गोभी का ये बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत क्रिस्पी, टेस्टी और फटाफट से बन जाने वाला ये नाश्ता लेकर के आई हूँ। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, बहुत जल्दी भी बन जाता है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। पत्ता गोभी यानी कि कैबेज से हम इसे बनाएंगे और इसे काटना मुझे बहुत ही हेडेक लगता है क्योंकि हम इसे बहुत छोटा चॉप करने वाले हैं। तो इसके लिए हम इसे पीसेंगे ग्राइंडर जार में डाल करके। तो इसे अगर आप बंद चालू बंद चालू ऐसे करके पीसेंगे तो कुछ इस तरह से मोटा मोटा यानी कि ये दरदरा पीस जाएगा। कॉर्सली हमें इसे अच्छे से मोटा मोटा पीसना है। अगर आप इसे ज़्यादा देर तक पीस लेंगे तो इसमें से पानी निकल आएगा, वो हमें इसमें से हटाना पड़ेगा जो हम नहीं चाहते हैं। तो आप इसे बंद चालू बंद चालू करके ही पीसें। इसे हम लेके एक मिक्सिंग बॉल के अंदर और इसमें मैं मिला रही हूँ बाइंडिंग के लिए जो नॉर्मल चपाती वाला आटा होता है ना, वो चार चम्मच मैंने इसमें आटा मिलाया है। स्पाइसी टेस्ट के लिए मैंने यहाँ पर ग्रीन चिलीज ऐड की हैं, वन स्पून बिल्कुल बारीक चॉप करके। साथ ही में कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक यानी कि सॉल्ट डालेंगे। और यहाँ पर मैं कुटी हुई ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च डाल रही हूँ। कुटी हुई डालेंगे तो बहुत टेस्टी लगेगी, तो वन फोर्थ स्पून डाली है। इसके लिए हम एक स्पेशल सा तड़का बनाएंगे। तो एक तड़का पैन में एक चम्मच तेल को गर्म किया, राई और जीरा डालेंगे हाफ हाफ स्पून और वन स्पून मैंने गार्लिक यानी कि लहसुन को बिल्कुल बारीक काट करके रखा हुआ था वो भी इसमें डाल दिया है। हाफ स्पून हम इसमें डालेंगे अदरक का पेस्ट और इसे कुछ इस तरह से ब्राउन हो जाए तब तक कुक करेंगे। और ये तड़का हम मिला देंगे हमारा जो पत्ता गोभी का मिक्स है उसके अंदर। टोमेटो केचप मैं यहाँ पर वन स्पून ऐड कर रही हूँ जो बिल्कुल ऑप्शनल है। और ये एक नींबू को मैं स्क्वीज़ कर रही हूँ, इसमें इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर आपको बाइंडिंग के लिए और ज़रूरत लगती है तो थोड़ा सा आटा और मिला सकते हैं। अब ये बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। अगर आप चाहें तो जो पत्तागोबी मंचूरियन हम बनाते हैं ना, तो उसकी पत्तागोबी है वो भी कुछ इसी तरह से, जैसे कि आज मैंने पीसी है पत्तागोबी को, इस तरह से अगर आप पीसेंगे तो उसका मंचूरियन भी बहुत ही टेस्टी बनता है। और इस तरह से मैंने इसकी छोटी छोटी सी पूरियाँ अपने हाथों में ही बनाना शुरू कर दी है। तवा गर्म होने के लिए रख दिया था। जो लहसुन हमने क्रिस्पी करके इसमें डाला है, जो पत्तागोबी थोड़ा सा बड़ा बड़ा है, जो दरदरा पीसा है, उसके चंक्स जब मुंह में आएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ये वाला नाश्ता हेल्दी तो है ही, टेस्टी भी बहुत लगता है।
और कितना जल्दी बन गया है वो तो आपने देख ही लिया है। यहाँ पर मैंने जो पूरियाँ हैं उन्हें गर्म तवे पर डाल दिया था। थोड़ी देर में ये हम पलट करके दूसरी तरफ से भी अच्छे से रोस्ट करेंगे। थोड़ा सा इस पर हम ऑयल अप्लाई कर देंगे। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप बिना ऑयल के भी इसे बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो रेसिपी पसंद आए तो इसे शेयर ज़रूर करें, लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कोई भी सजेशन है या फिर कोई भी बनाना चाहते हैं, आप मुझसे बनवाना चाहते हैं तो इसके लिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आएँ तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बेल आइकन यानी कि घंटी का बटन ज़रूर दबा दें ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिले। आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। मैं इसे हरी चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। हरी रस, हरी चटनी यानी कि ग्रीन चटनी की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की हुई थी, आपको लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप भी उसे बना सकते हैं, जो चाट के साथ में या सैंडविच के साथ में बहुत ही अच्छी लगती है। ये बिल्कुल अच्छे से ब्राउन कलर के हो जाएं, क्रिस्पी हो जाएं, उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे गर्मा गर्म। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। ऐसी ही बहुत अच्छी और टेस्टी वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। घंटी का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.